बॉलीवुड एक्टर कुमुद मिश्रा, सुब्रज्योति बरात, सुमीत व्यास, घनश्याम लालसा से मिलिए। साथ ही आनंद उठाइए म्यूजिक बैंड कबीर कैफे की प्रस्तुति का। Fourth Chitrangan international film and theatre festival में इक्कीस, बाईस एवं तेईस फरवरी कृष्णा राज कपूर ऑडिटोरियम rewa. प्रवेश निःशुल्क।
नमस्कार। आप लोगों ने कई बार सुना होगा कार्टून्स बनते हैं, देखे होंगे, कार्टून्स देखे होंगे। कई बार देखा होगा कि क्रिकेट में कमेंट्री होती है, उसके बीच बीच में कुछ अजीब से किस्से भी बना बताए जाते हैं। कई बार आपने देखा होगा कि कुछ स्टेज में कुछ कलाकार कई लोगों की नकल निकालते हैं, चाहे फिल्म कलाकार हों या राजनेता राजनेता हों। आपको आश्चर्य होता होगा कि एक व्यक्ति कैसे इतनी तरह की आवाज़ें निकाल लेता है। तो आज आपकी इस उत्सुकता को शांत करने के लिए, इस जिज्ञासा को शांत करने के लिए हमारे शहर के, rewa शहर के एक युवा हैं, उनको मैं अपने स्टूडियो में उन, उनको हमने, हमने बुलाया है। वो आपको बताएंगे कि कैसे एक वॉइस ओवर आर्टिस्ट काम करता है और कुछ नमूने भी आपको पेश करेंगे। तो हम आपको मिलवाते हैं shubham pandey जी से। बहुत बहुत स्वागत है शुभम आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद।
आ, शुभम, आज हम बात कर रहे हैं अपने दर्शकों से कि एक वॉइस ओवर आर्टिस्ट जो है वो कैसे काम करता है, उसकी आर्थिक संवर्धन में वो कैसे मतलब अपने वॉइस को मद, मददगार पाता है, और संभावनाएं तो हैं ही हैं जो भी मतलब किस किस फील्ड में है उस पे बारे उसके बारे में भी हम आपसे बात करेंगे। और आपके कुछ नमूने हम दर्शकों को बताना चाहेंगे कि कैसे आप किसकी आवाज़ निकालना है तो आप बताएंगे कि कार्टून में ऐसे निकलती है या फिल्म की ऐसी आवाज़ें हैं। तो सबसे पहले आप ये बताएं कि वॉइस ओवर आर्टिस्ट एक्चुअली है क्या?
देखिए वॉइस ओवर <clears throat> देखिए वॉइस ओवर आर्टिस्ट जो होता है वो ऐसा ही करता है।
<laughs>
वो अपने गले पे ऐसी खुराफात करता है कि वो अपने आवाज़ को चाहे तो जैसा बदल लेता है, या तो भाई थोड़ा सा भारी करने की कोशिश कर लेता है, या तो वो कोशिश करता है कि उसमें थोड़ी सी कॉमेडी वाला पंच डाला जाए। ऐसे अलग अलग तरीके से, अलग अलग तरीके का मॉड्यूलेशन लेकर के, बोलने का अलग अलग एक्सेंट लेकर के वो कोशिश करता है कि वो अपनी बातों को रख पाए और लोगों को इसमें मजा आए। यही है वॉइस ओवर आर्टिस्ट का काम।
मज़ा है, आपका फील्ड बड़ा मज़ेदार लग रहा है मुझे। आपने बताया कि आप वॉइस ओवर करते हैं तो केवल मतलब आवाज़ें निकाल के आप, और उससे आपको कुछ आर्थिक लाभ भी होता है?
अगर सच सच बताऊं तो हाँ होता है, और अगर झूठ बोल रहा हूँ, पापा से थोड़ा पॉकेट मनी बढ़वानी हो तो कह भी देते हैं कि कम हुआ है।
कम हुआ है।
लेकिन हकीकत ये है कि as an voice over artist काम करके आप बड़े आराम से uh, महीने के लाखों रुपए कमा सकते हैं।
<laughs> अच्छा,
जी। और आज का वो समय आ गया है कि आप यहाँ rewa जैसे टीयर थ्री सिटी में बैठ कर के भी आप यहाँ से भी आराम से कमा सकते हैं लाखों रुपए महीने। बस आपके पास एक इनिशियल सा माइक, थोड़ा बहुत साउंड में खेलने की क्षमता और थोड़ी बहुत जानकारी हो, और नो डाउट आपके पास गला तो आपका होना ही चाहिए, क्योंकि मुख्य यंत्र आपका यही है गला, तो आप ऐसा कर सकते हैं।
बिल्कुल। तो कुछ हमारे दर्शकों को आप कुछ बोल कर सुनाइए, बताइए कि आप अपनी इच्छा से बताइए कि आप क्या आज हमारे दर्शकों को सुनाना चाहेंगे, बताना चाहेंगे।
बिल्कुल, आ, मैं आप लोगों को बहुत आ, कुछ सुनाने के लिए, क्योंकि जैसे एक कवि के मन में होता है ना, और एक शायर के मन में कि आज आज ही उसने सुबह सुबह दो कविता लिखी है तो सुना दे, तो मेरे पास भी सालों से बहुत सारी आवाज़ें मैंने आ, संभाल करके रखी हैं, बहुत सारी आवाज़ों को मैंने तराशा है। आ, मैं उन आवाज़ों की तरफ आपको ले चलता हूँ। तो सबसे पहले मैं बताऊँ कि जब मैं बहुत छोटा था तो मैंने एक व्यक्ति को देखा जो हमारे कोचिंग क्लास में दो तीन आवाज़ें निकाल रहे थे। उनको देख करके लोगों ने बहुत सारी तालियां बजाई, तो मुझे भी बड़ा मज़ा आया और मैंने सोचा कि यार इनको ये तालियां मिल जाती हैं इस काम से तो मैं भी सीख के आऊँगा। एक आध हफ्ते प्रैक्टिस की मैंने, मैं कुछ आवाज़ें निकाल करके आया और वो धीरे धीरे करके सुधरती गई। तो जैसे अभी मैं शुरू करूँ कि अमरीश पुरी अगर इस स्टूडियो में होते तो वो कैसे बात कर रहे होते, तो वो कहते,
अरे भाई मुगैम्बो खुश हुआ। <laughs> जा सिमरन जा, देख ले Shabd Sanchi ओए। <laughs>
और अगर जैसे नाना पाटेकर सपोज कि यहाँ पर आए हुए हैं,
अच्छा है, देख देख कैसा कैमरा चल रहा है, मैं टीवी पे आ रहा हूँ। ठीक कहती थी कलम वाली बाई, हाँ टीवी पर दिखना है या मोबाइल पर दिखना है तो काम थोड़ा अलग टाइप का करना पड़ेगा।
और जैसे छोटे बच्चे अगर ये चैनल देख रहे हो तो बहुत सारे कार्टून वॉइसेस आते हैं। आ, कार्टून में जैसे मोटू पतलू एक सीरियल है बहुत चलता है, तो उसमें मोटू समोसा बहुत खाता है, वो अपनी बातें ऐसे रख रहा होता है,
अरे भाई समोसे, अरे पतलू मुझे भी ये समोसे दिला दे।
तो पतलू का हमेशा,
अरे भैया थोड़ा खाना तो मुझे भी दिला देना।
और ऐसी बहुत सारी आवाज़ें हैं, जैसे गुलशन ग्रोवर की अगर हम बात करते हैं,
बैटमैन, जिंदगी का मजा तो खट्टे में है, गुड़ मेरी लालटेन और मर जानिए।
श्रद्धा कपूर के पिताजी हैं शक्ति कपूर। श्रद्धा कपूर जी का टाइम सही चल रहा है, शक्ति कपूर जी को थोड़े से काम कम मिल रहे हैं क्योंकि उम्र हो गई है। तो सपोज करते हैं कि श्रद्धा कपूर जो है वो घर आई हुई हैं और उनसे शक्ति कपूर पैसे मांग रहे हैं।
आओ डाके चिके डाके चिके डा नंदू सबका बंधु। अरे श्रद्धा, इस समय पर तुम्हारी फिल्म बहुत चल रही है, आशिकी टू में कितना पैसा कमाया है, हमने तुमको रोमांस करने की छूट दी, तुम मुझे पैसा दे दो।
ऐसे बहुत सारे किए जा सकते हैं।
वाह, अच्छा लगा और दर्शकों को भी बहुत मज़ा आ रहा होगा ये सुन के। तो शुभम, आ, क्या तैयारी करनी पड़ती है एक वॉइस ओवर आर्टिस्ट बनने के लिए? थोड़ा संक्षेप में बताएं हमारे दर्शकों को।
आ, इसे ऐसे जान सकते हैं कि जैसे हम एक्टिंग में आ, लोगों की नकल करते हैं तो कहीं ना कहीं इसकी शुरुआत नकल करने से ही होती है। अगर मेरी आवाज़ बहुत अच्छी भी है, बहुत अच्छी बेस वाली आवाज़ है, लेकिन अगर मैं अपने ही टोन पे हमेशा रहा हूँगा तो शायद as a voice over artist मुझे काम कम मिलेंगे जब मैं उसको व्यापारिक रूप से देखने की कोशिश करूँगा। लेकिन एक वॉइस ओवर आर्टिस्ट सच में बनने के लिए अच्छा गला होना एक अलग बात है, पर अच्छे से गा लेना भी ज़रूरी है, लेकिन उसी में आपके पास वेरिएशन होना जिस तरह सिंगर के लिए बहुत ज़रूरी है कि वो दुख वाले गाने भी अच्छे से गा पाए, सुख वाले भी, पार्टी सॉन्ग्स भी अच्छे गा पाए। इसी तरीके से एक वॉइस ओवर आर्टिस्ट को अलग अलग पेस, अलग अलग रिदम, अलग अलग मॉड्यूलेशन, अलग अलग टोन, अलग अलग डिक्शन, अलग अलग प्रोनाउंसिएशन, अलग अलग एक्सेंट में काम करना होता है और इन सारी चीज़ों को मिला करके आप अपनी आवाज़ से कुछ कैरेक्टर बनाते हैं। अलग अलग एक्टर्स की आवाज़ निकालना मिमिक्री कहला जाएगी, कार्टून वॉइसेस निकालना मिमिक्री आ जाएगी। लेकिन जब इसी चीज़ को सिर्फ वॉइस ओवर आर्टिस्ट के तौर पर जब आप अलग अलग चीज़ प्रेजेंट करते हैं तो आपने देखा होगा कि जब एफ एम पे मैं काम करता था तो जैसे मान लेते हैं यूनिक एफ एम, तो वो किस तरह से प्रेजेंट कर रहे होते हैं, बहुत मॉड्यूलेशन होता है उनकी आवाज़ में। सुबह के बज चुके हैं सात और इस वक्त सुनने वाले हैं आप बहुत ही शानदार गाने बॉलीवुड के लेकर के आए हैं, टॉप टेन गाने। लेकिन उससे पहले एक छोटा सा ब्रेक तो बनता है। और अगर यही चीज़ अगर आप आकाशवाणी rewa में, जैसे मैंने काम किया है, तो आकाशवाणी rewa में जब हम युववाणी कार्यक्रम करते हैं तो उधर जो हमारे कंपेयर होते हैं वो अलग तरीके की बात कर रहे होते हैं कि जैसे इस वक्त शाम के पाँच बज चुके हैं, आकाशवाणी का ये rewa केंद्र है और अब वक्त हो चला है युवा साथियों का मन पसंदीदा कार्यक्रम युववाणी देखने का। पर यही चीज़ जब युववाणी हो रही होती है तो उसकी शुरुआत कुछ ऐसी होती है कि युवावाणी कार्यक्रम में आप सभी युवा साथियों का स्वागत है। आज के इस शानदार एपिसोड में हम सब आपके लिए लेकर के आए हैं एक से बढ़कर एक जानकारियां, बहुत सारे फिल्मी गाने जिनसे आपका मन झूम उठेगा। तो ऐसे बहुत तरह की अलग अलग ज़रूरत पड़ती है हमारी आवाज़ को उस तरीके से शिफ्ट करने की। अगर हम जैसे कोई कॉमर्शियल ऐड कर रहे हों, आपने देखा होगा कि चाय वाला भी जब बेचता है वो सिंपल भी बोल सकता है चाय ले लो, पर जब तक वो चाय चाय नहीं बोले तब तक आपके दिमाग में एक सेट है, चाय बेचने वाला ट्रेन में ऐसे ही चाय बेच रहा है। वो उसका यूनिक सेलिंग पॉइंट है। बड़े बड़े एम बी ए कॉलेजेस में सिखाया जाता है कि भाई आपके प्रोडक्ट की यू एस पी क्या है, तो ये उसकी यू एस पी है। आपने देखा होगा कि वो एक कच्चा बादाम खूब वायरल हुआ था, वो उसकी यू एस पी होती। तो इसी तरह से अलग अलग वॉइस ओवर जब हम जैसे कोई प्रचार कर रहे होते हैं तो हमें उस प्रचार में अलग तरह की आवाज़ देनी होती है। जैसे कि अब हमने Shabd Sanchi के बारे में हम अगर बात कर रहे हैं तो आपके शहर का एक जाना माना यूट्यूब चैनल जिसमें आप सिर्फ खबरें ही नहीं बल्कि देखते हैं सच्चाई को। तो आइए आज कुछ सच्चा देखा जाए, आज कुछ अच्छा देखा जाए, आइए Shabd Sanchi देखा जाए, आइए Shabd Sanchi पढ़ा जाए। तो ये एक तरीका बदल जाता है उस चीज़ को प्रेजेंट करने का।
मतलब आपका कहना है कि जिस भाव से हमको लोगों को बताना है या जो भाव जागृत करना है, यदि खरीदने का भाव जागृत करना है तो उस भाव से बोलना है।
बिल्कुल,
और जैसे आपने एफ एम का उदाहरण दिया तो एफ एम में एक ताजगी, एनर्जी, चूँकि एफ एम ज़्यादातर युवा सुनते हैं, युवा उसमें ज़्यादा इन्वॉल्व रहते हैं, तो आपका ये कहना है कि उस भाव से हमको पहले रूबरू होना पड़ेगा, उसको आत्मसात करना पड़ेगा, उस करेक्टर को, जैसे अपन थिएटर में भी करेक्टर अपने अंदर घुसेड़ते हैं, वैसे करेक्टर को अपने अंदर आत्मसात करना पड़ेगा और उसके बाद फिर अपने वॉइस से खेल कर आप voice over artist बन सकते हैं।
एनर्जी, बिल्कुल, हम्म हम्म बिल्कुल
तो इसमें आप अभी क्या संभावनाएं देखते हैं? जैसे आज हम देखते हैं कि युवा हमारे आ, मतलब पढ़ाई के अलावा बहुत सारी विधाओं में अच्छा काम कर रहे हैं।
बिल्कुल।
कुछ लोगों की बहुत अच्छी आवाज़ होती है, कुछ लोगों को बहुत अच्छे मॉड्यूलेशंस आते हैं, कुछ लोगों की आवाज़ कुदरती तौर पे बहुत भारी होती है या अच्छी होती है।
हम्म
तो वो कैसे अपना करियर इस लाइन पे, इस फील्ड में बना सकते हैं?
um, अगर इस लाइन में करियर बनाना है तो आप इसे पार्ट टाइम भी कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आ, दिन का कुछ वक्त आप दे रहे हैं, आधे घंटे एक घंटे, तो आप ऐसे भी कर सकते हैं। और अगर आप फुल टाइम करना चाहते हैं, आपको लगता है कि आपका गला उस स्तर का दबाव भी झेल सकता है, क्योंकि as a voice over artist जब आप पाँच दस मिनट बोलते हैं तो तो आपको अच्छा लगता है, आपने दो चार आवाज़ें निकाली तो अच्छा लगा पाँच दस मिनट तक। उसके बाद क्योंकि ये आपकी मशीन है और इसकी इसका ख्याल भी रखना है कि आज गला बैठ गया है तो कल भी हमको इसी मशीन से काम करना है। आपको नींद आ रही होगी तो आप टाइपिंग का काम कर लेंगे, ज़्यादा होगा तो गलत लिख देंगे तो बैक स्पेस दबा देंगे, पर वॉइस ओवर आर्टिस्ट के तौर पर आपको नींद आ रही होगी तो फिर आप जब तक आप जागृत नहीं रहेंगे तब तक नहीं कर पाएंगे। ये बात मैं शुरू में इसलिए आपको बता रहा हूँ क्योंकि अगर आप पार्ट टाइम करना चाहते हैं और आपकी आवाज़ में वो निखार है, आप उन चीज़ों को अच्छे से कर लेंगे, आपने सीख लिया है और ट्रेनिंग भी आप ले सकते हैं या आप कोशिश करते हैं, इसके लिए कोई कोर्स करने की ज़रूरत नहीं है आप, क्योंकि ये कला है, कला आप खुद से भी निखार सकते हैं। तो आप आज के देश टाइम पे हमारे देश भर में आपने देखा होगा कि लगभग सारी कंपनीज डिजिटल हो चुकी हैं। सब गवर्नमेंट के एक एक इंस्टीट्यूट से लेकर के सब कुछ लगभग डिजिटल की ओर जा रहा है। तो बहुत सारे ऐसे इंस्टीट्यूट्स हैं, बहुत सारे ऐसे चैनल हैं, आप यूट्यूब चैनल की ही बात कर लीजिए तो बहुत सारे ऐसे यूट्यूब चैनल हैं जिनके पास सिर्फ ऑडियो है और ऊपर से इमेजेस और वीडियोस चल रहे होते हैं। मेरे जैसे अभी चेहरा दिख रहा है Shabd Sanchi में, वैसा चेहरा नहीं दिख रहा होता है। तो उनको वॉइस ओवर आर्टिस्ट की ज़रूरत होती है। <clears throat> क्यों? क्योंकि हो सकता है कि वो एक अच्छे इंजीनियर हैं और उनका चैनल होगा, हो सकता है वो एक अच्छे डॉक्टर हैं और वो अपने कुछ वीडियोस प्रेजेंट करना चाहते हैं लेकिन वो अच्छा बोल नहीं पा रहे हैं। हो सकता है कि वो एक कोई कंस्ट्रक्शन साइट है, हो सकता है कि वो कोई एक बड़ा फर्म है, बिजनेस फर्म है, तो उनको भी एक वॉइस ओवर आर्टिस्ट की ज़रूरत पड़ेगी उनकी वीडियोस में प्रेजेंट करने के लिए। अगर आप उन तक नहीं पहुंच पा रहे हैं तो ऐसे बहुत सारे रिक्रूटमेंट सेल्स होते हैं, ऐसे बहुत सारे वेबसाइट्स हैं जहां पे आप सर्च कर सकते हैं कि वॉइस ओवर आर्टिस्ट को काम कैसे मिलेगा। आप वहां पे अपने शोरील बना सकते हैं, अपना रिज्यूम बना सकते हैं। शोरील कहने का मतलब है आपकी आवाज़ का डेमो, कि आप कहानियाँ ऐसे कहेंगे, आप हास्य रस की चीज़ें ऐसे कहेंगे, आप प्रचार ऐसे करते हैं, आप हॉरर चीज़ें ऐसे कहते हैं, आप इंस्पिरेशनल मोटिवेशनल बातें ऐसे कहते हैं, या आप अलग अलग तरह की मिमिक्री करते हैं तो आप ऐसे आवाज़ें निकाल लेते हैं। वो आपने एक बना लिया सिस्टम से, आपने उस पर अप्लाई किया। तो जब कंपनियों को ज़रूरत होती है तो वो उस वेबसाइट पर जाके ढूंढते हैं और आप वहाँ सबमिट करते हैं, आप आपस में मैच हो जाते हैं और सैलरी की बातें हो जाती हैं, तो आप एक दूसरे के लिए काम करते हैं। एज ए इंडिपेंडेंट भी आप बहुत आजकल के टाइम पे काम कर सकते हैं, ऐसे ही आप काम कर सकते हैं। और आप अपना खुद का चैनल भी हो गया, या बहुत सारे लोग आज तो पॉडकास्ट कितना शुरू हो गया है, तो जो आकाशवाणी और इधर एफ एम वगैरह में जो चीज़ें होती थी अब तो पॉडकास्ट में आने लग गया है, तो आप वहाँ से भी अपनी बातें रख सकते हैं। तो इस तरह से अनलिमिटेड स्कोप है। फिल्मों में है, डबिंग आर्टिस्ट की ज़रूरत पड़ती है क्योंकि हर जगह पर हमारे जो एक्टर होते हैं वो पहुंच नहीं पाते हैं, या करने के बाद कभी वो चले गए, उनकी शिफ्ट है तो पोस्ट प्रोडक्शन में नहीं आ पाए, तो आपने उनकी आवाज़ डबिंग कर दी। साउथ का कोई आ, सिनेमा है वो हिंदी में डब होगी तो वो साउथ के एक्टर बोलने नहीं आएंगे, आप बोलने आओगे, है ना। तो आपने हो सकता है कि आप पंजाबी में डब कर रहे हैं, हो सकता है आप बांग्ला भाषा में डब कर रहे हैं, तो ऐसे भी काम आता है। कार्टून में, एनिमेशन में, डॉक्यूमेंट्रीज में बहुत सारा काम है, बहुत बहुत सारा काम है।
तो शुभम, काफ़ी अच्छी जानकारी आपने दी। एक उत्सुकता है, जैसे क्रिकेट मैच जब चलते रहते हैं उसमें भी हमने देखा कि कुछ कहानियाँ बीच बीच में कुछ गॉसिपिंग टाइप की कुछ रहती हैं, तो वैसा भी आप लोग करते हैं?
हाँ हाँ, देखिए कुछ तो रहती भी है और कुछ खबरें बनाई भी जाती हैं चटपटी, क्योंकि बॉलीवुड और खेल इसमें थोड़ा सा चटपटा मिलाना ज़रूरी हो जाता है। तो कई बार जैसे मैंने कुछ स्क्रिप्ट्स की है तो उनमें चीज़ें कुछ ऐसी चल रही होती हैं कि विराट कोहली ने मार दिया विराट कोहली ने मार दिया शानदार चौका, तो देखते ही सन्न रह गई अनुष्का, और अनुष्का ने दे दिया उन्हें फ्लाइंग किस। तो ऐसी तरह की बहुत सारी बातें आती हैं जिससे दर्शकों में उस चीज़ का रोमांच बना रहता है। या फिर कभी कभार जब लड़ाई नहीं भी हुई तो उस चीज़ को वो लड़ाई की तरह दिखा देते हैं कि बीच मैदान पर विराट कोहली और रोहित शर्मा की हो गई लड़ाई, आखिर क्यों भिड़ गए ये दोनों धुरंधर, क्रिकेट की दुनिया में मच गया है भूचाल। आप भी इस वीडियो को देखेंगे तो हैरान रह जाएंगे, आखिर क्या कह दिया है इन दोनों की पत्नियों ने आपस में एक दूसरे की बातों में उलझते हुए। <laughs> तो ऐसी बहुत सारी बातें भी आती है।
वाह, <laughs> बहुत अच्छी जानकारी दी आपने शुभम। और ऐसे युवा जो कुछ वॉइस में अच्छा काम करना चाह रहे होंगे, उनसे उनको ये आपकी इस जानकारी से बहुत लाभ मिलेगा। हम आपका बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं कि और आप ऐसे युवा या ऐसे प्रौढ़ या बुज़ुर्ग जो लोग भी इस विधा को अपनाना चाहते हैं, इस लाइन में अपना करियर बनाना चाहते हैं, तो शुभम ने बहुत अच्छी जानकारी इस कार्यक्रम में दी। उम्मीद करेंगे कि आज शुभम हमारे शहर के और भी लोग होंगे जो इस तरह का काम करते होंगे, पर ऐसे और लोग भी हों और पैसे भी कमाएं और मज़ा भी लें और अच्छा काम करने का जो सुकून है वो भी अपने अंदर वो ग्रहण करें। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।